गुदाद्वार में सूजन आ जाना यानी लैट्रिन की जगह पर स्वेलिंग आ जाना। ज़िंदगी अच्छी चल रही है लेकिन सडनली अचानक अगर आपको ये तकलीफ हो जाए तो बहुत ज़्यादा डिस्कम्फर्ट फील होने लगता है। कारण समझ में नहीं आता है, पता नहीं चलता है कि ये तकलीफ हुई क्यों है। वैसे तो लैट्रिन की जगह पर सूजन आ जाने के, गुदा में स्वेलिंग आने के बहुत सारे कारण हैं, लेकिन ज़्यादातर कारणों में ये पूरी तरह से ठीक हो जाता है। इसीलिए घबराने वाली बात नहीं होती है, लेकिन इसे समझना ज़रूरी होता है, पहचानना ज़रूरी होता है और सही तरीके से इसका इलाज करना ज़रूरी होता है। साथ ही सूजन के साथ साथ और कौन-कौन से लक्षण आपको है और कौन-कौन से सिम्टम आपको है, ये देखना भी बहुत ज़रूरी होता है। क्या आपको लैट्रिन की जगह के सूजन के साथ दर्द है, उस जगह में बहुत ज़्यादा खुजली होती है, या फिर जलन होती है, या फिर वहाँ से खून निकलता है। इन सभी बातों को अच्छे से समझना और उसका निदान करना बहुत ज़रूरी होता है। और इस वीडियो में यही मैं आपको डिटेल में समझाने वाला हूँ, इसी बारे में चर्चा करने वाला हूँ, ताकि आप अपनी बीमारी को नज़रअंदाज न करते हुए पूरी तरह से समझे और पूरी तरह से इसकी treatment कर सके, बिना ऑपरेशन आप ठीक हो सके। नमस्कार, मैं डॉक्टर शीतल टोंगसे, बहुत बहुत स्वागत है आपका डॉक्टर टोंगसे होम्योपैथी इस युट्यूब चैनल पर। अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले नए और अच्छे वीडियो सबसे पहले आप देख सकें। सबसे पहले शुरुआत में हम ज़रा समझते हैं अपने एनल कैनल के बारे में। देखिए, इस डायग्राम में तीन चीज़ें बताई गई है। एक तो है रेक्टम। रेक्टम यानी कि जहाँ पे आपकी लैट्रिन जमा रहती है, स्टोर हाउस है, चेम्बर है। एनल कैनल है और फिर एनस की जगह है। इसको समझना ज़रूरी है। इसमें एक स्पिंटर होता है जो फिट रहता है, बंद रहता है, लेकिन जैसे ही ये जगह भर जाती है यानी ये चेम्बर फुल हो जाता है तो उस वक्त ये स्पिंटर रिलैक्स हो जाता है और आप मल त्याग करते हैं। इस तरह से ये नॉर्मल प्रक्रिया होती है और लैट्रिन आपकी गुदा नलिका से बाहर निकल जाती है। लेकिन इस बात को समझना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि यहाँ पर लैट्रिन की जगह पर बहुत सारी चीज़ें होती है। यहाँ पे कुछ ग्लैंड्स होती है, ग्रंथियाँ होती है, डक्ट्स होती है, ब्लड वेसल्स यानी खून के नसें होती है। देखिए, खून की नसें भी यहाँ पर होती है। साथ ही कुछ मसल्स होती है, टिश्यूज़ यहाँ पे रहते हैं और कुछ नर्व्स भी यहाँ पे होते हैं, नर्व एंडिंग्स होते हैं। और इसीलिए ये बहुत ज़्यादा सेंसिटिव बन जाता है, दर्द आपको होने लगता है, तकलीफ होने लगती है, इरिटेशन होने लगता है, ये सेंसिटिव जगह बन जाती है और गुदा की जगह पर सूजन आ सकती है। तो क्या वो कारण है, कौन-कौन से वो कारण है और किस वजह से आपके लैट्रिन की जगह पर सूजन आ सकती है, इस बात को भी हम समझते हैं। देखिए, सबसे पहला कारण होता है एक्सटर्नल haemorrhoids यानी कि बाहरी बवासीर। इसमें क्या होता है, गुदा के आसपास जो खून की नसें हैं, जो मैंने आपको अभी दिखाई, ये खून की नसें फूल जाती है और ये काफ़ी लोगों में आम देखा गया है। आजकल अपने लाइफस्टाइल जो चेंजेस हुए हैं उसकी वजह से ये तकलीफ बहुत कॉमन हो गई है। लैट्रिन में बहुत देर तक लोग बैठे रहते हैं, बहुत प्रेशर लगाते हैं, ज़ोर लगाते हैं, फाइबरस फूड कम खाते हैं, या फिर अगर बहुत दिनों तक आपको डायरिया है या कंस्टिपेशन है, कब्ज़ की समस्या है, जिसे हम कहते हैं पुराना कब्ज़ होना, ऐसी अगर तकलीफ़ें हैं तो आपको ये तकलीफ़ हो सकती है एक्सटर्नल haemorrhoids की, और जिसकी वजह से आपके लैट्रिन की जगह पर सूजन आ सकती है। अब ये दिखेगा कैसा? इसमें क्या होगा, आपको लैट्रिन की जगह पर इस तरह से गांठ दिखेगी, इस तरह से लैट्रिन की जगह पर बाहरी हिस्सा दिखेगा, सूजन वहाँ पर आ सकती है, आपको दर्द हो सकता है और कभी-कभी खून भी निकल सकता है, साथ ही खुजली भी हो सकती है। तो ये होता है एक्सटर्नल haemorrhoids यानी कि बाहरी बवासीर। दूसरा मुख्य कारण जो होता है जिसे हम कहते हैं एनोसाइटिस, यानी कि लैट्रिन की जगह पर सूजन आ जाना, इन्फ्लामेशन हो जाना। और इन्फ्लामेशन कहाँ होगी, सूजन कहाँ आएगी? Linings of the anal canal. आपके लैट्रिन के जो एनल कैनल जो है, ये जो कैनल है, जो रास्ता है, इस रास्ते में सूजन आ जाती है। और ये बहुत कॉमन डिसऑर्डर है, लेकिन ऐसा देखा गया है, मैंने भी मेरे प्रैक्टिस में देखा है, बहुत बार ये मिसडायग्नोस हो जाती है। लोग इसे बवासीर समझने लगते हैं, piles समझने लगते हैं और मिस कर देते हैं। और इसीलिए काफ़ी लोगों को मैंने देखा है बहुत दिनों तक दवा लेने के बाद भी इनकी जो तकलीफ़ है, जो सूजन है, वो कम नहीं होती है। तो उस वक्त उन्होंने अच्छे डॉक्टरों को दिखाना चाहिए। मैं तो आपको सजेस्ट करूंगा आप होम्योपैथी लीजिए, सबसे पहले डायग्नोज करवाइए, क्यों है इसे जानिए, और फिर होम्योपैथी अगर आप treatment लेते हैं तो इस समस्या से आप पूरी तरह से ठीक हो सकते हैं। अब समझते हैं तीसरे कारण के बारे में, जिसे कहते हैं एनल फ़िशर। एनल फ़िशर में क्या होता है, एक दरार के जैसे बन जाती है, क्रैक के जैसे बन जाती है। और इस वजह से अब आपको क्या होगा, जैसे ही लैट्रिन आपकी आप पास करेंगे या हार्ड स्टूल आप पास करेंगे, मल अगर हार्ड होता है तो उसमें आपको तकलीफ हो सकती है, बहुत ज़्यादा दर्द हो सकता है। ये दर्द थोड़ी देर, कुछ मिनटों से लेके कुछ घंटों तक के रह सकता है। अब ये क्यों होगा? अगर आपको बहुत दिनों तक डायरिया है या फिर कब्ज़ की समस्या है, आपके लैट्रिन का जो स्पिंटर है उस मसल के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर आ रहा है, आपको आईबीएस नाम की बीमारी अगर है या फिर कोई ट्यूमर है, इन्फेक्शन है, ऐसे काफ़ी कारण है जिसकी वजह से एनल फ़िशर हो सकता है। इसे भी कभी-कभी piles समझ के बहुत ज़्यादा दर्द को निगलेक्ट किया जाता है, टेम्पररी मेडिसिन ली जाती है, लेकिन इसे भी पूरी तरह से ठीक किया जा सकता है बिना ऑपरेशन के, अगर इसका निदान किया जाए, कारणों के बारे में समझा जाए और सटीक treatment किया जाए। चौथा कारण होता है एनल एब्सेस। एब्सेस यानी कि फोड़े के जैसा बन जाना। इसमें क्या होगा, एनस की जगह पर जो ग्रंथियां होती है वो फूल जाती है और फोड़े जैसा बन जाता है, इसमें इन्फेक्शन हो जाता है और इसमें मवाद भी भर जाता है। ये देखिए, इसमें मवाद भी भर जाता है और फिर बाद में ये फूट सकता है।
जिसे हम कहते हैं एनल एब्सेस। इसमें बहुत ज़्यादा दर्द पेशेंट को रहता है। जब ये फूल जाता है तो पेशेंट दर्द सह नहीं पाता है, इतना ज़्यादा दर्द उसको रहता है, वो बैठ नहीं सकता है, सूजन आ जाती है, लैट्रिन की जगह पर स्वेलिंग आ जाती है, लंब के जैसा लगता है और कभी-कभी इसमें बुखार भी रह सकता है। इसे प्रॉपर डायग्नोज करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। पांचवा कारण है एनल फिस्चुला। फिस्चुला यानी कि सुरंग बन जाना। अब ये देखिए इस डायग्राम में आपको समझ में आएगा, इस तरह से सुरंग बन जाएगी, एक जगह से दूसरी जगह तक सुरंग हो जाएगी, एक रास्ता बन जाएगा जिसे हम कहते हैं एनल फिस्चुला। इस सुरंग का एक रास्ता अंदर की तरफ रहेगा, हो सकता है वो खुल जाए, और दूसरा रास्ता बाहर की तरफ रहेगा। इसमें भी बहुत ज़्यादा खुजली हो सकती है, दर्द हो सकती है, या कभी-कभी अगर ये सुरंग बहुत बड़ा है तो स्टूल लीकेज भी इसमें हो सकता है। छः नंबर का कारण होता है पेरियनल कॉन्स डिजीज़। जी हाँ, ये भी एक पुरानी बीमारी है जिसमें लैट्रिन की जगह पर सूजन हो सकती है। कॉन्स डिसीज़ में आपको आपके जो डाइजेस्टिव ट्रैक है, आपके जो आते हैं उसके अंदर सूजन आ जाती है और इसमें भी इस तरह की स्वेलिंग आपको रह सकती है। सातवां कारण है गुदा मैथुन। इस कंडीशन में भी लैट्रिन की जगह पर स्वेलिंग आ सकती है और इसीलिए इसको समझना ज़रूरी है, इसका निदान करना ज़रूरी है। और बहुत बार डॉक्टर आपको एनोस्कोपी करते हैं या सिग्माइडोस्कोपी करते हैं, कोलोनोस्कोपी करते हैं ताकि आपका डायग्नोसिस प्रॉपर हो सके। अगर आप निदान तक पहुंच सके तो उपचार भी कर सकते हैं। क्या उपचार करना है? सबसे पहले आपके हाथ में जो बात है वो है डाइटरी चेंजेस। आपके खान पान की तरफ ध्यान दीजिए। अब कौन सी बीमारी है उसके हिसाब से आपका डाइट रहेगा, लेकिन अगर हम सिंपल भाषा में समझें तो आपको फाइबरस फूड ज़्यादा से ज़्यादा खाना है। आपको याद रखना है खाने के बाद तुरंत सोना नहीं है। आपके डाइजेशन में हरी पत्तेदार सब्जियां आपको ज़्यादा से ज़्यादा खानी है। स्ट्रेस, टेंशन, इन चीज़ों से ये तकलीफ़ें बढ़ जाती है, इसे आपको कम करना है। और साथ ही आप होम्योपैथी की treatment लीजिए जिससे ये पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। आप मुझसे भी बात कर सकते हैं, मेरा व्हाट्सएप नंबर मैंने नीचे दिया है, आप मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। सो ज़रूरी है कारण तक पहुंचना, डायग्नोसिस करना, प्रॉपर treatment लेना और लाइफस्टाइल मैनेजमेंट करना, जिससे इस तकलीफ से पूरी तरह से बचा जा सकता है। सो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अपने दोस्तों तक भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।